आर्मी में तीन नए लोगों ने जॉइन किया था, तीनों ही बहुत होनार सिपाई है, तब ही हेड ओफिस से फोन आता है कि तीनों में से एक दुश्मनों का आर्मी परसन है, सीक्रेट इन्फॉर्मिशन निकालने के लिए यहां आया है, आर्मी का एक ओफिसर तीनों से आर्मारे फोटोस, तीसरा कहता है, मैं भी इसी कंट्री से हूँ, मेरी भी शादी हो गई है, यह देखिए मेरे फोटोस, तीनों फोटोस को देखके ओफिसर समझ जाता है कि दुश्मनों का आदमी कौन है, कैसे, क्या आप तीनों फोटो को देखके बता सकते हैं, सोचिए और मुझे आपका आंसर कमेंट करके बताईए, चलिए इसका आंसर देखते हैं, तीसरे वाले की फोटोस को देखिए, सारे फोटोस एक ही लोकेशन के हैं और अलग-अलग ड्रेस में हैं, ट्री को देखिए, उसके नीचे पड़े पत्तों को देखिए, बैक्राउंड को द किये इसने ये फोटोस को एडिट किया है ये फेक है ओफिसर उसे पकड़ लेता है चलिए अगली पहली देखते है एक चूर चेल से भागने के लिए एक्टम तयार था उसने भागने के लिए एक गड़ा बना रहा था उसने रास्ते में खाने के लिए होट डॉक्स भी रख उसने बनाए हुए रास्ते से भागना शुरू कर दिया लेकिन जब वो रास्ते के एंड में पहुचा तो उसे तीन दर्वाजे मिले अब इन दर्वाजों के लिए वो तयार नहीं था पहले दर्वाजे के पिछे दुनिया का सबसे स्ट्रिक्ट पुलिस वाला है अगर चो दर्वाजे के पिछे जेल का सबसे खुखार डॉग है जो बहुत भूका है अगर चोर यहां से गया तो डॉग उसे कच्चा चबा जाएगा चोर सोच में पढ़ जाता है कौन सा दर्वाजा लेना चाहिए क्या आप सोचके बता सकते हैं चोर को कौन सा दर्वाजा लेना च चोर तीसरा दर्वाजा लेगा चोर के पास हॉट डॉक्स पड़े हुए है उसे वो डॉक को देखे बिजी कर देगा और दर्वाजे से निकल जाएगा चोर की समझदारी के लिए वीडियो को एक लाइक तो जरूर बनता है चलिए अगली पहली देखते है सना थोड़ा ब्रेक लेती है और छुटिया मनाने के लिए पैरिस जाती है जब वो वापस आती है तो देखती है कि उसका घर पुरा तहस नहस था और उसके घर पे चोरी हो गई थी बहुत सारा कैश भी गायब था वो तुरन पुलिस को बुला लेती है पुलिस आती है और पुरे सिचुईशन को देखती है टेबल पे एक प्लेट भी रखी होती है लगता है चोर कुछ खाके भी गया है सना पुलिस को बताती है कि मेरी ट्रिप के बारे में सिर्फ तीन लोगों को पता था और मुझे उन पे ही शक है क्या आप इन सना के तीनों फ्रेंड्स को देखके बता सकते है चोर कौन हो सकता है ध्यान से सोचिए और आपका अंसर कमेंट कीजिए चलिए इसका अंसर देखते है चोर सना के गर कुछ खाके गया था अगर आप खाने की प्लेट को देखेंगे तो खाने वाला left-handed था और अगर आप सनाक के तीनों friends को देखोंगे तो उसमें ये पहली वाली लड़की left-handed है उससे पुलिस को समझ जाता है कि चोरी इसी ने की है चलिए अगली पहली देखते हैं रोहन के स्कूल की टीचर बड़ी चालाग थी एक दिन उसकी स्कूल में एक्स्टरनल टीचर आये थे बच्चों की टेस्ट लेने के लिए अब टीचर ने बहुत सभी plan बना लिया था एक्स्टरनल को impress करने के लिए एक्स्टरनल ने सवाल पूछा तो सारे बच्चों ने हाथ उपर किया टीचर ने एक बच्चे को चुना और उसने जवाब दे दिया फिर एक्स्टरनल ने दूसरा सवाल पूछा फिर सारे बच्चों ने हाथ उपर किया टीचर ने एक बच्चा चुना और उसने जवाब दे दिया एक्स्टरनल बड़ा खुश हो गया जितने सवाल पूछे, सारे बच्चों ने हाथ उपर किये लेकिन यहाँ एक ट्विस्ट है सारे बच्चों को आंसर आते नहीं थे तो ऐसा क्या किया टीचर ने? क्या आप सोच के बता सकते हैं? ध्यान से सोच ये, इसका आंसर बड़ा मज़ेदार है आप चाहे तो वीडियो को रिपीट कर सकते हैं ध्यान से देखने के लिए चलिए इसका आंसर देखते हैं टीचर ने बच्चों को बोल रखा था जिसको आंसर आता है, वो लेफ्ट हेंड उपर करना और जिसको नहीं आता है, वो राइट हेंड उपर करना टीचर हर बार जिसका left hand उपर होता था उस बच्चे से आंसर पूछती थी क्या must strategy लगाई ना टीचर ने external को impress करने के लिए आईडिया अच्छा लगा तो जल्दी से वीडियो को like कर दीजे चलिए अगली पहली देखते है मेट घर पे काम कर रही थी तबी अचानक उसे गोली चलने की आवाज आती है वो तुरंट अपने मालिक रोहन को फोन लगाती है और बताती है कि घर पे गोली चलने की उसे आवाज आई है आप तुरंट घर आ जाईए वो डेटेक्टिव मेहुल को भी फोन लगाती है और बताती है कि घर पे गोली चली है और मैंने मालिक को भी फोन करके ये बता दिया है मेहुल और रोहन दोनों साथ में घर पहुचते है रोहन अच्छा हुआ डेटेक्टिव आप आ गए किसी ने मेरी बीवी को गोली मार दी है जल्दी से उसे आप पकड़ लीजिए मेहुल अंदर जाता है और रोहन की वाइफ को मरा हुआ पाता है और तुरंत रोहन को पकड़ लेता है क्यूँ? मेहुल को रोहन पे शक क्यूँ हुआ? क्या आप बता सकते है? चलिए इसका अंसर देखते है मेट फोन करके बताती है कि घर पे गोली चलनी की आवाज आई है ये नहीं बताती है कि खून हुआ है रोहन को कैसे पता चला? कि उसकी बीवी का ही खून हुआ है वही मेहुल को शक हो जाता है कि खूनी रोहनी है चलिए अग्दिली पहली देखते है रोहन और सना, राज और रमा, दोनों के बेटे दो दिन से गायब थे दोनों पुलीस के पास जाते है पुलीस बताती है कि उन्हें कल शाम आठ बच्चे मिले थे पहचान लो, आप लोगों का बच्चा कौन सा है? क्या आप इन आठ बच्चों को देखके बता सकते हैं रोहन और राज के बच्चे कौन कौन से है? ध्यान से सोचिए और आपका अंसर कमेंट कीजिए पहले तो दोनों के बेटे गुमेते तो लड़कियां तो सारी एलिमिनेट हो गई बच्चे हुए में ध्यान से देखिए C वाले के हैर रोहन से मिलते है और I सना से मिलती है तो ये इनका बच्चा हो गया F वाले के हैर राज से मिलते है और उसको रमा के जैसे तिल है तो ये इनका बेटा हो गया दोनों को अपने बेटे मेल जाते है चलिए अगली पहली रिखते हैं दो बच्चे बीच पे खेल रहे थे उन्हें रेत में फसा हुआ एक पाइप दिखता है उसमें से जाग के देखने पे उन्हें एक बर्ड दिखता है पाइप काफी लंबा और सक्रा था बर्ड उसमें से बाहर नहीं आ पा रहा था बच्चे उसे लकडी की मदद से भी बाहर नहीं निकाल पा रहे थे बर्ड को लग सकती थी तो अब क्या करें? कैसे निकाले बर्ड को बाहर? क्या आप बता सकते हैं? आपका अंसर कमेंट कीचे चलिए इसका आंसर देखते है बच्चों ने सही तरकीब निकाली वो पाइप में धीरे धीरे रेद भरने लगे जैसे जैसे पाइप में रेद बढ रही थी बढ उपर आ रहा था और थोड़ी देर में वो बाहर निकल के उड़ गया चलिए अगली पहली देखते है चलिए मुझे बताईए ऐसी कौन सी चीज है जिसकी परचाई नहीं होती ध्यान से सोचिए और मुझे आपका आंसर कमेंट करके बताईए और इसका सही जवाब है सडक, रोट, रोट की परचाई नहीं होती रामू बहुत गरीब था, उसका एक लड़का था, जो शहर जाने के सपने देखा करता था लेकिन उनके पास शहर जाने के पैसे नहीं थे एक दिन रामू ने शहर जाने का ठान ही लिया तो उसकी मा ने उसे एक फ्रूट देते हुए कहा बेटा, ये फ्रूट रख ले भूक लगी तो खा लेना प्यास लगी तो पी लेना और ठन लगी तो जला लेना तो आप सोचिये और मुझे बताईए उसकी मा ने उसे कौन सा फ्रूट दिया द्यान से सोचिये और मुझे आपका अंसर कमेंट करके बताईए उसकी मा ने उसे नारियल दिया भूक लगे तो उसे खा सकते है प्यास लगे तो पी भी सकते है और ठन लगे तो उसे जला भी सकते है इन दोनों मेड्स को द्यान से देखिए और मुझे बताईए किसका चोरी का इंटेंशन है सोचे और मुझे आपका आंसर कमेंट करके बताईए चलिए इसका आंसर देखते हैं इसमें पहली वाली मेड का चोरी का इंटेंशन है दूसरी वाली मेड ने सामने की जाडू लगा ली है लेकिन उसने रिंग को वही पड़े रहने दिया लेकिन पहली वाली मेड ने रिंग को उठा के अपने बकेट में डाल ली इसलिए इसका चोरी का इंटेंचन होगा आपको क्या लगता है मुझे कमेंट में बताईए और ऐसी और पहलियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीचे